नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी के एक बाद फिरसे मेरी यूट्यूब चैनल पे तो जैसे कि आप सभी लोग थमनेल लेके भाइचान चुके होंगे आज हम लोग एक और जीके की ट्रिक पढ़ेंगे तो पहले तो इसकी कंट्री देख लेते हैं कौन-कौन से कंट्री इसके अंदर रगत आती हैं तो एक कंट्री है का नाम है जर्मनी, जापान, कैनड़ा, इटली, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और यूरोपेन यूनियन उससे पहले इसमें रश्या भी आया करता था तो इसकी हिस्ट्री कुछ ऐसे है कि इस 1975 में इसमें G6 कंट्री हुआ करते थे हैं तो थो खरवा सिक्स कंट्री थे उस वजह से रोष्या को अमेरिका ने निकाल दिया था ग्रूप से तो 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 आप्रवि कंट्री जो बचे थे वो बचे थे साथ लेकिन इस इसमें अगर members के बात करीजा total तो एक time पे इसमें total 8 members तक हुए थे ठीक है कौन-कौन से थे एक बार फिर से repeat कर लेते हैं पहला है Germany, Japan, Canada, Italy, Britain, Russia, France, America और European Union अब इसमें इसकी history के और याद करने के trick बनाई जाए तो अब ऐसे याद कर सकते हैं कि 5, 6, 7, 14 ठीक है 5, 6, 7, 14 अब ये 5, 6, 7, 14 क्या है जो 5, 6 represent करता है 1975 को 6, 1976 को 7 जो है 97 को और 14 से आता है आपका 2014 तो 5, 6, 7, 14 और इसके corresponding क्यायत करना है कि 6, 7, 8, 7 6, 7, 8, 7 याद कि 5, 6, 7, 8, 7 ठीक है याद कि 1975 में तो 6 कंट्री थे फिर 76 में 7 हुए 97 में 8 हुए और 2014 में फाइनली 7 हुए तो क्या trick है ट्रिक है कि 5, 6, 7, 14 और उसके corresponding है 6, 7, 8, 7 ये 6, 7, 8, 7 कंट्री थे ठीक है अब देख लेते हैं इसकी फिलाल जो 2020 में होने वाली इसकी समिट ये कहां पर होने वाली तो 2020 में इसकी 46 समिट होगी ये होने वाली United States of America में 47 समिट जो होगी 2021 में होगी ये होने वाली United Kingdom में और 45 समिट इसकी हुई थी 2019 में जो हुई थी France में जिसमें इंडिया को भी बुलाया गया था इन्वाइट किया था France के President ने ठीक है तो टोटल कंट्रीज कितनी बड़े हम लोग ने साथ क्या के नाम हैं कि Germany, Japan, Canada, Italy, Britain, Russia, France, America, European Union इसकी हिस्ट्री हम लोग के पड़े कि 5, 6, 7, 14 यानि 1975 में 6 countries थी 1976 में 7, 1997 में 8 और 14 में 7 तो 5, 6, 7, 14 और countries इसके corresponding है 6, 7, 8, 7 तो 5, 6, 7, 14 और 6, 7, 8, 7 तो 5, 6, 7, 14 और 6, 7, 8, 7 ठीक है अब इसी के साथ हम लोग थोड़ा से ब्रिक्स के बारे में पढ़ लेते हैं ठीके ब्रिक्स जो था ये भी एक बहुत important world body है जो जिसकी establishment हुई थी 2006 में लेकिन इसके first meeting जो हुई थी फर्स्ट समिट जो हुई थी 2009 में ठीक है और कहा हुई थी यह हुई थी रश्या में उसके लावा ब्रिक्स बैंक जो है 2014 में बना था 15 जुलाई 2014 में और इसके headquarter है शंगाई में इसके first president थे केवी कामत ब्रिक्स बैंक के इसको new development bank भी कहा चाता है total जो है अब तक 11 summit हो चुकी है ब्रिक्स की ग्यारवी summit 2019 में हुई थी और बारवी summit होनी है जो कि 2020 रश्या में होगी उसके अलावा इसमें जो member countries है वो है ब्राजील, रश्या, इंडिया, चाइना और साउथ अफरिका इसकी जो rotal summits है उसको यात रखने के लिए छोड़े से trick है trick है कि RBC is bricks bar, RBC होता है red blood cell यानि कि RBC space फिर है is, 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 फिर space फिर bricks, b-r-i-c-s, bricks यानि कि eat, फिर space bar यानि कि BR तो bar मतलब होता है chocolate तो हम लोग A को नहीं लिखेंगे फिर BR लिखेंगे यानि RBC जो है वो eat की chocolate है, अगर हिंदी में translate किया जाए, अब इसका use किया ठीक है, तो देखें, RBC से होकर पहली, यह summits के नाम ठीक है, पहली ही जो summits थी वो है Russia, B से Brazil, C से China फिर आता है is, space के बाद, इस से है इंडिया और South Africa, फिर है BRICS, तो Brazil, Russia, India, China, South Africa, फिर last में आता है BAR, यानि कि BR, इस से आता है Brazil और Russia, तो जो last में R आ रहा है यह 2020 को represent कर रहा है, यानि कि इसकी जो 2020 की summit होनी है, यह Russia में होनी है, जबकि इसकी जो summit हुई थी 2019 में, यह हुई थ यह किस शहर में होई थी, यह हुई थी, फोर्ट जीला, एक ब्राजिल का शहर है, फोर्ट जीला, जहां पे होई थी, और ब्राजिल के president कोन है, ब्राजिल के president है, बोलन सारो, ठीक है, ब्राजिल की capital क्या है, ब्रासिलिया है, ब्राजिल की capital, ठीक है, उसके अलावा, हम लोग ने पढ़ा G7 और ब्रिक्स के बार में तो G7 की जो अभी समिट हुई थी 2019 में हुई थी फ्रांस में 2020 में होगी अमेरिका में और 2021 में होगी United Kingdom यानि कि England में इसी प्रकार से जो रश्या यह जो ब्रिक्स है ब्रिक्स की 2019 की समिट हुई थी ब्राजील में और 2020 की Сमिट जोहुए वाली है यह होगी आपकी रश्या में और इसकी समिट के लिक्रिक्स यानि कि ऑर्बीसी इस ब्रिक्स बार्स यानि की यg sister है ठिकी है थो आर्बीसीं तो आरवस है russia बीस ब्राजील c से चाइना इसस से इंडिया और सौध अफरिका इस से बरिक्स से आता है B ब्राजील रश्या इंडिया चाइना सौध अफरिका और्लास्ट मे बार यानि की B R तो B से ब्राजील और से रश्या है तो Brाजील जो ही एँ गयारवी समिट थी और रश्या में जो समिट होगी 2020 में ही होगी बारवी समिट उसके लाव एक छोटा साथ आपको एपक के बार में और बता दूँ देखिए एपक जो है इसका फिलफॉर्म है एश्या पैसिफिक एकनॉमिक को आपरेशन ठीक है यह भी एक इंपॉर्ड बॉर्ड बॉर्ड है जिसके स्थापना नाइंटी निटीनाइं में स खिली में हुई थी दोजार बीस में मालेश्या में हूने हाल है एकशन में न्यूज्लैंद में और बार इस में थाइलैंड में अर्डटा सा शाट ही यह बहुत बताया। है आप Спंट ए Chenicer लेशीन हो बाकि उन्हें हो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो जो भी आप लोग के सदेशन हैं कमेंट्स हैं रिव्यूज हैं आप लोग प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके जरूर लिखिए और आप से एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें क्योंका जांट मेंट्स है से पहलिए मेंट्स हैं को सब्सक्राइब कि एसलिए यडियो जाई कर्णाई